Hello Dosto, आज की इस Video में हम सीखने वाले हैं कि yono sbi application में दूसरी बार login कैसे किया जाता है। यदि आप yono sbi के पुराने यूजर हैं और किसी कारणवश इस एप्लीकेशन से लॉग आउट हो चुके हैं या आपने गलती से इस एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर लिया है और दोबारा इंस्टॉल करके इसमें login करना चाहते हैं तो इस Video को complete अंत तक देखें, क्योंकि इस Video में मैं yono sbi application के लेटेस्ट अपडेट में login करके दिखाने वाला हूँ। कई लोगों को इस एप्लीकेशन में login करने के दौरान OTP का problem होता है या Page Reload का problem होता है या कुछ स्टेप के बाद नेक्स्ट करने पर पेज आगे नहीं बढ़ता है, तो इस Video में इन सभी technical problems का भी solution आप लोगों को मिल जाएगा, इसलिए Video को ध्यान से देखें। आगे बढ़ने से पहले एक जरूरी चीज बताना चाहूंगा, yono sbi के लेटेस्ट अपडेट में बताया गया है आप इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल उसी फोन में कर सकते हैं जिस फोन का ऑपरेटिंग सिस्टम एंड्रॉयड वर्जन 9 या उससे ज्यादा का हो। यदि आपके फोन का ऑपरेटिंग सिस्टम एंड्रॉयड वर्जन 9 से कम का है तब ये एप्लीकेशन उस फोन में नहीं चल पाएगा। तो चलिए अब yono sbi में login करने का प्रोसीजर देखते हैं। तो सबसे पहले प्ले स्टोर से इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करें। यदि आपके फोन में ऑलरेडी ये एप्लीकेशन इंस्टॉल है तो उसे अपडेट कर लें। एप्लीकेशन इंस्टॉल या अपडेट करने के बाद इसे ओपन करें। एप्लीकेशन ओपन होते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होता है जिसमें yono sbi का लोगो दिखाया जाता है। बेसिकली यह एप्लीकेशन ओपन हो रहा है। उसके बाद एक नया पॉपअप देखने को मिलता है जिसमें आपसे लोकेशन का परमिशन मांगा जाता है और कुछ ऑप्शन दिए जाते हैं। तो इस जगह व्हाइल यूजिंग द ऐप वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। लोकेशन का परमिशन देने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होता है। तो इस जगह रजिस्टर नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। इस ऑप्शन पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें आपसे कॉल का परमिशन मांगा जा रहा है। तो इस जगह अलाउ पर क्लिक कर दें। अलाउ पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें आपसे सिम सेलेक्ट करने को कहा जाता है। इस जगह बताना चाहूंगा आप उसी सिम को सेलेक्ट करें जिसका नंबर आपके बैंक अकाउंट से लिंक हो। चूंकि मेरे फोन में एक ही सिम कार्ड लगा हुआ है इसलिए इस जगह एक ही सिम शो हो रहा है। यदि आपके फोन में दो सिम कार्ड लगा हो तो इस जगह दो सिम कार्ड शो करेंगे। तो उसमें से आप रजिस्टर सिम पर क्लिक करें। उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। नेक्स्ट पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें आपसे मैसेज का परमिशन मांगा जाता है। तो इस जगह अलाउ पर क्लिक कर दें। अलाउ पर क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होता है जिसमें टाइमर शुरू हो जाता है। बेसिकली इस जगह आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई होता है कि आपने जो मोबाइल नंबर चूज किया है वह आपके बैंक अकाउंट से लिंक है या नहीं। तो नंबर वेरीफाई होने के बाद एक नया पेज ओपन होता है जिसमें एक मैसेज शो होता है, you already have an active SBI internet banking functionality. तो इस जगह प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। प्रोसीड पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें आपसे username और password एंटर करने को कहा जाता है। तो इस जगह आप उसी username को एंटर करें जो कि आपने फर्स्ट टाइम इस एप्लीकेशन में रजिस्ट्रेशन करने के दौरान बनाया था। यदि आप अपना username और password दोनों भूल गए हैं तब आप इस Video को देख सकते हैं। इस Video में मैंने बता रखा है कि yono sbi का username और password कैसे रिकवर किया जाता है। इस Video का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो सबसे पहले इस जगह अपना username एंटर करें।
उसके बाद इस जगह password एंटर करें। रेफरल कोड वाला ऑप्शन ऑप्शनल होता है, इसे फिल करने की आवश्यकता नहीं है। इन दोनों डिटेल्स को फिल करने के बाद सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। सबमिट पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है, जिसमें OTP एंटर करने को कहा जाता है और आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक OTP भेज दी जाती है। तो इस जगह अपने मोबाइल नंबर पर आए हुए OTP को एंटर करें। इस जगह एक चीज बताना चाहूंगा, कई लोगों को इस जगह OTP की problem होती है, या पिछले पेज में हमने देखा था username aur password एंटर करने को कहा जा रहा था, तो उस पेज को फिल करने के बाद आगे प्रोसीड नहीं होता है। तो इन दोनों technical problems का solution एक ही है कि आपको अपने yono sbi का password change करना होगा। इसे मैं क्लियर कर देता हूं। yono sbi के लेटेस्ट अपडेट में यह बताया गया था कि सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए आपको समय समय पर अपने yono sbi का password change करना होगा। यदि आपने काफी महीनों से yono sbi का password change नहीं किया है, तब आप लोगों को इस तरह का problem शो हो सकता है। इस problem का solution यह है कि आप sbi के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपने yono sbi का password change कर लें। yono sbi का password change करने का तरीका मैंने इस Video में बता रखा है, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। जब आप password change कर लेंगे तब आपको ना तो OTP की problem होगी या कभी कभार Page Reload का problem होता है वो भी नहीं होगा। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। तो इस जगह अपने फोन पर आए हुए OTP को एंटर करें। OTP एंटर करने के बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। नेक्स्ट पर क्लिक करते ही कंसेंट का एक पेज शो होता है। तो इस जगह पेज को स्क्रॉल करें। इस जगह एक चीज का ध्यान रखें, टर्म्स एंड कंडीशन के आगे इस जगह टिक लगा होना चाहिए। बाय डिफॉल्ट इस जगह टिक लगा रहता है। अगर आपके फोन में टिक ना लगा हो तो इस जगह टिक लगा दें। उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। तो इस जगह नेक्स्ट पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है, जिसमें आपसे एमपिन सेट करने को कहा जाता है। तो इस जगह आप अपना पुराना एमपिन भी रख सकते हैं या आप चाहें तो एक नया एमपिन सेट कर सकते हैं। एमपिन का फॉर्मेट कुछ इस प्रकार का है। एमपिन छह डिजिट का होना चाहिए। एमपिन में लगातार डिजिट नहीं होना चाहिए, जैसे कि आप एक दो तीन चार पाँच छह लगातार नहीं लिख सकते हैं। एमपिन में कोई सा भी नंबर रिपीट नहीं होना चाहिए। इन कंडीशंस को फॉलो करके मैं एमपिन का कुछ एग्जाम्पल दिखा रहा हूं, आप इस तरह का एमपिन रख सकते हैं। तो इस जगह नया एमपिन सेट करने के लिए इस बॉक्स में नया एमपिन एंटर करें। उसके बाद नीचे री एंटर न्यू एमपिन की जगह सेम एमपिन को री एंटर करें। उसके बाद नीचे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। नेक्स्ट पर क्लिक करते ही कॉन्ग्रेचुलेशंस का एक पॉपअप शो होता है। तो इस जगह ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। ओके पर क्लिक करते ही आप yono sbi के होम पेज पर रिडायरेक्ट हो जाते हैं। अब आप इस एप्लीकेशन का यूज कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप yono sbi में दोबारा login कर सकते हैं। इस Video में फिलहाल इतना ही। आपका कुछ और भी डाउट हो तो कमेंट जरूर करें। Video अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट Video में कुछ नई जानकारी के साथ।